किसान भाइयों, मैं आज आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि आपको अपना आधार से राशन कार्ड को कैसे लिंक करना है, कैसे यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपडेट करना है, क्योंकि यहाँ पर जो अपडेट है वो आ चुका है। अगर आप इसको नहीं करते हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको यहाँ पे सरकारी योजनाओं का लाभ ना मिले। जैसे बहुत सारी योजनाएँ हो सकती हैं, जैसे PMKisanSammanNidhi योजना का लाभ ना मिले, या फिर आपको राशन कार्ड के थ्रू जो राशन है वो भी आपको ना मिले। यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे बहुत बड़ा अपडेट आ गया है, यहाँ पे लास्ट डेट भी यहाँ पे दे दी गई है। अगर आप डॉक्यूमेंट यहाँ पर सबमिट नहीं करते हैं तो आपके लिए जो है वो सरकारी योजनाओं का लाभ ऐसा हो सकता है कि ना मिले। तो मैं आज सबको आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि आपको अपना राशन कार्ड को कैसे अपडेट यहाँ पर करना है, जो आपका Aadhar card है इसमें पूरा कुछ मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ में दिखाने वाला हूँ। तो मेरा नाम है राजू गंगवार, आप देख रहे हैं PMKisan Yojana चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आपको आधार की जो वेबसाइट है उसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपके सामने यहाँ पे my Aadhaar one portal all online service का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में नया विंडो ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपसे लॉगिन आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा, यानी थंब का सिंबल आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद में आपको यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, आप इसको तभी यूज़ कर पाएंगे जब आपका आधार मोबाइल से लिंक होगा। तो यहाँ पे मैं लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर है उसको डाल देना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा। इस कैप्चे को आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है, इन दोनों को डाल देना है। तो मैं यहाँ पर Aadhar card जो है नंबर उसको यहाँ पर डाल देता हूँ, Aadhar card के नंबर जो है, और उसके बाद में यहाँ कैप्चा भी आपको यहाँ पर डालकर दिखाने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा किसान भाइयों। तो आधार नंबर डाल दिया है मैंने यहाँ पे। उसके बाद में अब यहाँ पर हम कैप्चा है इसको भी हम यहाँ पे फिल कर लेते हैं। फिल करने के बाद में आपको गेट सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जो आपका मोबाइल आधार से लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा जो छः अंक का रहेगा, ठीक है। तो हमारे केस में हमने डाल दिया है और डालने के बाद में अब यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ओटीपी यानी जनरेट सक्सेसफुल, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल है उस पर एक ओटीपी सेंड किया गया है। आप ऊपर की साइड में देख सकते हैं यहाँ पे सेकंड भी चल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में आपके पास में ओटीपी जो है वो आ जाएगा। आपकी जो यूआईडी की तरफ से जो आपका आधार जिसमें भी लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। तो देखिए मेरे पास जो है, हमारे पास ओटीपी आ चुका है, तो मैं आपको यहाँ पर डालकर भी दिखाने वाला हूँ। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा किसान भाइयों, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही हमारे पास ओटीपी आया है अब हम यहाँ पे आपको डालकर दिखा देता हूँ। तो मेरे पास में आ चुका है, तो अब यहाँ पर हम डालते हैं।
तो हमने यहाँ पे जो है ओटीपी डालना स्टार्ट कर दिया। इसी प्रकार से आपको भी अपना ओटीपी यहाँ पे डाल लेना है। डालने के बाद में आप थोड़ा सा हम नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेते हैं इसके लिए, और यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ लॉगिन के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद में आपका जो Aadhar card की डिटेल्स होगी वो सारी कुछ आपको देखने को मिल जाएंगी। सिक्योरिटी के तौर पर मैंने यहाँ पे जो है वो डिटेल्स कुछ ब्लर कर दिए हैं। उसके बाद में आप जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जैसे अगर आपका राशन कार्ड वो Aadhar card डाउनलोड करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। ऑर्डर Aadhar card जो है वो पीवीसी कार्ड है उसको भी आप यहाँ पर ऑर्डर कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर Aadhar card में update करना चाहते हैं कुछ तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद में बैंक लिंक स्टेटस भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपने यहाँ पे कौन कौन सी बैंक है जिसमें आपका Aadhar card लिंक है। जैसे पीएफएम की प्रॉब्लम आती है ना, तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपका आधार कौन सी बैंक में लिंक है, उसमें आपको पीएफएम की प्रॉब्लम बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। उसके बाद में हम थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पे और भी ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दे दिए गए हैं, ऑफलाइन ई के वाई सी है, अथराइजेशन। बस यहाँ पे आ जाने के बाद आप पेमेंट हिस्ट्री देख सकते हैं। यहाँ पे आपको Document update करने का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। दिस सर्वर, यहाँ पे आप देख सकते हैं this server is free of cost tell me, यानी चौदह जून तक ही ये फ्री है। उसके बाद में आपको यहाँ पर चार्ज देना पड़ेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पर सब कुछ देखेंगे, चौदह तारीख अभी काफ़ी दिन है, तो आप जल्दी से इनको कर लीजिएगा, अन्यथा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे देखेंगे, हमने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपको सामने आ जाएगा, update document करके कुछ लिखा रहेगा। उसके बाद में आपको फिर नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, फिर आपको नेक्स्ट कर देना है। तो फिर नेक्स्ट करने के बाद में आप देख सकते हैं आपके सामने एक पॉपअप विंडो और ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिएगा, समझिएगा थोड़ा सा, ठीक है। अब जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें पहले है वेरीफाइड का, दूसरा है अपलोडेड का और तीसरा है सबमिट का। तो ये तीनों ऑप्शन आपको फॉलो करना पड़ेंगे तभी आपका काम हो पाएगा। ये तीन ऑप्शन आप देख सकते हैं, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं जो किसान भाई हैं, जो भी Aadhar card है जिसका भी उनकी पर्सनल डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर मैंने सिक्योरिटी के तौर पर ब्लर कर दिया है। उसके बाद में हमें थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करना है, तो हम पहले थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेते हैं। स्क्रॉल करने के बाद में आपका जो एड्रेस होगा वहाँ पे आपको ये एक प्रॉब्लम मतलब दिखाई देगा, आपको ये वेरीफाइड जो है इंडेक्स जैसे करके, इस पर आपको क्लिक करना है, जैसे यहाँ पे, ठीक है। क्लिक करेंगे तो हरा कलर का हो जाएगा और फिर नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे ही नेक्स्ट का ऑप्शन क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करना चाहते हैं वो दो एम बी से कम का हो और जे पी में हो या फिर पी डी एफ में हो, कोई दिक्कत नहीं है, पी एन जी है तो भी चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद में यहाँ पे आप सब कुछ देख लेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको और नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, ठीक है। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, please upload document ID POD document, ठीक है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे।
तो यहाँ पे जाने के बाद आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो सपोज कीजिएगा मैं यहाँ पे आपको उदाहरण के तौर पर एक राशन कार्ड है उसको अपलोड करके आपको दिखाने वाला हूँ। पैन कार्ड अगर आप अपलोड करना चाहें तो ई पैन कार्ड और पैन कार्ड दोनों आप यहाँ से कर सकते हैं। ऐसे राशन कार्ड में भी ई पैन कार्ड और ई राशन कार्ड दोनों हैं। उसके बाद में ओके का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद व्यू डिटेल्स अपलोड डॉक्यूमेंट के ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में कंटिन्यू, ये वाला ऑप्शन कंटिन्यू जो अपलोड है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। अब जो फाइल आपकी जहाँ पे रखी हुई है वहाँ पे ये आपको लेके चला जाएगा। तो हमारे केस में हमारी जो फाइल है वो हमने यहाँ रखी है और यहाँ से हम इसको यहाँ से पीडीएफ है और इसको हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे ओपन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ एक नीचे, मैं अभी आपको थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जब ये पूरा हो जाएगा यानी अप्रूव हो जाएगा, मतलब ये देखिए, तो ओके का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा कि जो आपकी फाइल है वो यहाँ पर अपलोड हो गई है। ठीक है, उसके बाद में अब आपको क्या करना है, आप थोड़ी सी नीचे की ओर उसको और स्क्रॉल करना है। यहाँ पे अभी तक जब तक आप यहाँ पर पूरा काम नहीं कर लेते जब तक आप नेक्स्ट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट का ऑप्शन इसी प्रकार का रहेगा। तो उसके बाद में यहाँ पे आपसे फिर पूछा जा रहा है कि डॉक्यूमेंट की जो दो फ्रंट होते हैं ना, फ्रंट का यानी आगे का और पीछे का, तो दोनों आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको, हमारे केस में क्या है, हम दोनों आपको अपलोड करके दिखाएंगे। तो फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और ये करना है। ठीक है, नेक्स्ट। तो मैं यहाँ पर पहले दोनों हैं उनको अपलोड कर लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ। तो देखिए मेरे केस में मैंने दोनों यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए हैं, ग्रीन ग्रीन कलर के दिख रहे हैं, और यहाँ पर भी क्लिक कर दिया है इस टिक पे। और उसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो नेक्स्ट के ऑप्शन पे हम जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा आपके सामने। यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ठीक है, यहाँ पे ओके का ऑप्शन है, कैंसिल नहीं करना है, ओके कर देना है। तो यहाँ पर आप पूरा कुछ पढ़ ले सकते हैं, पढ़ना चाहें तो, और ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर थोड़ी देर रुकना है, प्रोसेस हो रहा है अभी, आपको रिफ्रेश नहीं करना है विंडो को। और जैसे ही रिफ्रेश हो जाएगा उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं डियर, यानी this sir this service is free of cost, tell me, हाँ ठीक है। फिर नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर पंद्रह मिनट सेकंड का टाइम आएगा, फिर देखिए यहाँ पे आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं आपकी कोई भी फीस नहीं कटी है, बिल्कुल फ्री में हुआ है। तो इस प्रकार से आपको अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर अपलोड कर लेना है और यहाँ पर आप अपनी जो रसीद है उसको यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद अपने पास रख लीजिएगा उसको। तो इसी प्रकार जो है आपको अपने डॉक्यूमेंट जो भी यहाँ पे आप अपलोड करना चाहते हैं, राशन कार्ड है, पैन कार्ड है, ये दोनों काम करेंगे, दोनों में से कोई भी आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो ये अभी यहाँ पर अपडेट आ गया है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, ऐसा ना हो जैसे आपको Aadhar card पैन कार्ड से पहले फ्री बताया था, फिर यहाँ पे काफ़ी सारे पैसे भी आप सरकार के खाते में जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे फीस जो है वो एक हज़ार रुपये लगभग में कर दी गई है। तो आपको ऐसा ना हो कि आपको फिर राशन कार्ड और Aadhar card को करना पड़े तो आपको यहाँ पे एक हज़ार देना पड़े। तो अभी फ्री में हो रहा है तो फटाफट से कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर।